हर इंसान को सेहतमंद रहने के लिए ज़रूरी है कि उसके शरीर में सभी ज़रूरी पोषक तत्व सही मात्रा में मौजूद हो। इन पोषक तत्वों में से किसी एक की भी कमी से कई तरह की हेल्थ प्रॉब्लम्स पैदा होने लगती हैं। पोषक तत्वों की कमी की वजह से होने वाली बीमारियों को डेफिशिएंसी डिजीज कहते हैं। हालाँकि हर पोषक तत्व की कमी के अलग लक्षण होते हैं, जिनकी वजह से रोजमर्रा की जिंदगी काफी मुतासिर होती है। पोषक तत्वों की कमी की वजह से होने वाली परेशानियों में से एक परेशानी नींद की भी है। अगर आप भी ऐसा महसूस कर रहे हैं कि पूरी नींद लेने के बाद भी आप थके हुए हैं या नींद आती रहती है, तो हो सकता है कि आपके शरीर में कुछ ज़रूरी Vitamins की कमी हो गई हो। बहुत ज़्यादा नींद आने के पीछे की अहम वजह है vitamin d और vitamin b12 की शरीर में कमी। इसके अलावा आयरन और पोटेशियम की कमी भी बहुत ज़्यादा नींद आने की समस्या को पैदा कर सकती है। लेकिन आमतौर पर इन vitamin की कमी के कारण थकान का या ज़्यादा नींद के आने का एहसास होता है। काफ़ी रिसर्च में ये पाया गया है कि vitamin d ki kami से बहुत ज़्यादा नींद आने की समस्या पैदा हो सकती है। इतना ही नहीं, vitamin d ki kami से हर समय कमजोरी, थकान और आलस महसूस होता रहता है। vitamin d को सनशाइन vitamin भी कहा जाता है। इसकी कमी की वजह से डिप्रेशन की समस्या भी हो सकती है। vitamin d हमारे शरीर में कैल्शियम और फास्फोरस को एब्जॉर्ब करने में भी मदद करता है। इसकी वजह कमजोर हड्डियों, मांसपेशियों में दर्द होना और साथ ही इम्यून सिस्टम भी कमजोर हो सकता है। इसकी कमी को पूरा करने के लिए धूप में समय बिताएं, जो vitamin d को पूरा करने में मदद करता है। इसके अलावा vitamin d से युक्त फूड्स जैसे मशरूम, अंडे की जर्दी और दूसरे कई vitamin d वाले फूड्स को डाइट में शामिल करें और vitamin b12 की कमी को दूर करने के लिए डाइट में अंडे, मछली, मीट, दूध, नट्स आदि को शामिल करें। और ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए the nagari media की खास पेशकश सेहतनामा।